नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, Jrf hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई तीन पढ़ रहे हैं और इसमें हमने पहला पार्ट कर लिया था, जिसमें हमने नौवीं शताब्दी तक के जितने भी हमारे संस्कृत के आचार्य आते हैं उनको हमने कंप्लीट discuss कर लिया था कि उनकी जो प्रमुख रचनाएं कौन-कौन सी हैं और कौन-कौन से उनके जो प्रमुख काव्य ग्रंथ हैं जिस पर उन्होंने काव्यशास्त्र के ऊपर कुछ ना कुछ चीज़ें कही हुई हैं, वो हमने विस्तार से उसमें देख ली हैं। अगर आपने अभी तक वो वाला लेक्चर नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाके इकाई तीन के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसे देख सकते हैं। आज हम करेंगे इसमें जितने भी हमारे दसवीं शताब्दी से लेकर के अठारहवीं शताब्दी तक के जो मुख्य संस्कृत आचार्य रहे हैं उनके बारे में हम आज discuss करने जा रहे हैं। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। और सबसे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं जो आठवें संस्कृत के आचार्य हुए हैं, आचार्य राजशेखर। तो देखिए, राजशेखर का जो समय है ये दसवीं शती के पूर्वार्ध तक माना जाता है। इससे पहले हमने नौवीं शताब्दी तक के जितने भी हमारे संस्कृत के जो आचार्य थे उनको पढ़ लिया था। मैंने वहाँ पर भी आपको एक चीज़ बताई थी कि जो आपके संस्कृत के आचार्य हैं इनका क्रमानुसार ही, क्रम वाइज इनको रखने को कहा जाता है। और आज देखिए जो दसवीं शताब्दी में भी बहुत सारे आपके संस्कृत के आचार्य हुए हैं, उनमें से जो पहला नाम आता है ये आता है राजशेखर का। और ये समूचे संस्कृत साहित्य में देखिए इनके बारे में क्या कहा जाता है कि कुंतक और राजशेखर ये दो व्यक्ति ऐसे हुए हैं जो परंपरागत संस्कृत पंडितों के मानस में उतने महत्वपूर्ण नहीं हैं। क्यों नहीं है? क्योंकि ये दोनों क्या है, थोड़े से लीक से हटकर, यहाँ पर आगे दिखा भी होगा, देखिए जितने रसवादी या अलंकारवादी अथवा ध्वनिवादी हैं, ये तो पहली ही लाइन है कि ये उतने महत्वपूर्ण नहीं है जितने दूसरे रहे हैं, जैसे आपके रसवादी हो गए चाहे अलंकारवादी आचार्य रहे हैं, उतना ज़्यादा महत्व इनको नहीं दिया जाता। लेकिन बावजूद उसके इन्होंने अपनी एक अलग पहचान बनाई है आपके काव्यशास्त्र के अंतर्गत। तो देखिए राजशेखर लीक से हटकर अपनी बात कहते हुए कहते हैं और कुंतक विपरीत धारा में बहने का साहस रखने वाले हैं। तो देखिए दोनों ने क्या किया, थोड़ा सा ना रसवादी हुए हैं और ना ही अलंकारवादी हैं, इन्होंने लीक से हटकर लिखा है। ठीक है, जैसे आप देखते भी हैं जो कुंतक हुए हैं, इसको हम आगे विस्तार से भी पढ़ेंगे कि इन्होंने वक्रोक्ति को ही क्या माना कि काव्य क्या है, वक्रोक्ति, इन, इनको श्रेष्ठ माना वक्रोक्ति अलंकार को। ठीक है, तो इसलिए इन्होंने थोड़ा सा धारा से हटकर चीज़ें लिखी हैं। तो काव्य के ऊपर राजशेखर ने लिखी है काव्य मीमांसा, जो इनकी बहुत ही महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है। ठीक है, अगर हम प्रमुख रचनाओं की बात करें देखिए राजशेखर की, तो प्रमुख रचना इनकी काव्य मीमांसा ही है। इसके अलावा इनकी अन्य जो कृतियां रही हैं देखिए वो कौन कौन सी हैं, जैसे बाल रामायण हो गया, बाल भारती हो गया, कर्पूर मंजरी, हरविलास, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो इसके अलावा देखिए काव्य मीमांसा इनकी किस तरह की रचना है, ये इनकी काव्यपरक रचना मानी जाती है, काव्य नाम से ही पता चल रहा है। लेकिन इसके अलावा इन्होंने बाल रामायण, बाल भारती, कर्पूर मंजरी, हरिविलास और एक और रचना है इनकी, वो भी इन्होंने लिखी हुई है। ठीक है, तो जो जो महत्वपूर्ण चीज़ें थी वो मैंने आपके बारे में, इनके बारे में बता दिया आपको। अब हम इनके बारे में थोड़ी सी चीज़ें और देख लेते हैं कि जो आपके राजशेखर हुए हैं, इनकी जो काव्य मीमांसा है, जो महत्वपूर्ण कृति मानी जाती है इनकी, देखिए इसमें इन्होंने किस चीज़ का वर्णन किया है। देखिए, राजशेखर की काव्य मीमांसा रीति, रस, अलंकार आदि किसी एक विषय को लेकर लिखी रचना नहीं है। तो देखिए, इसीलिए हमने पहले भी कहा था कि ये लीक से हटकर लिखने वाले आचार्य हुए हैं। तो इसने ना सिर्फ इन्होंने रीति, रस, अलंकार आदि किसी एक विषय को इन्होंने चिन्हित नहीं किया, इन्होंने संपूर्ण अपनी जो नवीन प्रतिभाजन्य शैली था उसके द्वारा इन्होंने क्या किया, काव्य एवं कवि के समग्र प्रयोजनीय विषयों का एक महत्वपूर्ण एवं उपयोगी संकलन इसको माना जाता है। किसको? काव्य मीमांसा को। कि जो काव्य मीमांसा है वो उसको, उसमें सिर्फ एक रस विशेष या अलंकार विशेष की बात नहीं की गई है, बल्कि जितने भी कवि के जो कर्म हैं उनको इसमें समाहित या संकलित किया गया है। और इस ग्रंथ का जो प्रथम अधिकरण ही उपलब्ध माना जाता है कि जो इसका पहला ही अधिकरण है वही उपलब्ध है, इसके अलावा अन्य जानकारी इसके संबंध में नहीं मिलती है। और उस अधिकरण में कितने अध्याय हैं, देखिए 18 अध्याय हैं। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं, बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, यही पूछी जाती हैं नेट की परीक्षा में या फिर दूसरी परीक्षाओं में, जो महत्वपूर्ण चीज़ होती है जिसको कई बार हम स्किप कर देते हैं। तो इसलिए जो जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। और इसका नाम कवि रहस्य है। तो देखिए सबसे पहली बात क्या है, इन्होंने बोला कि इसमें कितना है, पहला ही जो है अधिकरण ही उपलब्ध है और जिसमें 18 अध्याय हैं और आगे इसका नाम क्या है, कवि रहस्य नाम इसका दिया हुआ है, जो वस्तुतः कवि के रहस्य को प्रकट करता है कि कवि का रहन सहन, उसकी वेशभूषा, उसका कवि कर्म कैसा होना चाहिए, ये सारी चीज़ें इसमें निहित की गई हैं। और इसमें जो प्रधान विषय है देखिए वो क्या माना है इन्होंने, ये कवि शिक्षा का ही रखा है कि प्रधान जो विषय है काव्य मीमांसा का वो है कवि शिक्षा। तो इस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना रह सकती है कि कवि शिक्षा का प्रधान विषय किस रचना का है, है ना, तो वो होगा आपका काव्य मीमांसा। और काव्य मीमांसा किसकी रचना है, ये कवि राजशेखर की रचना मानी जाती है। और राजशेखर का समय कब है, ये है 10वीं शताब्दी। ठीक है, तो ये हो गया राजशेखर के बारे में संपूर्ण जानकारी, जो भी इनके बारे में महत्वपूर्ण चीजें थी वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। इसके अलावा आगे अब हम देख लेते हैं जो संस्कृत के अगले आचार्य हुए हैं, ये है आचार्य अभिनव गुप्त। ठीक है, तो अभिनव गुप्त इनके बारे में आपने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी भी होंगी और देखा भी होगा आपने। यूजीसी नेट की अगर आप परीक्षा दे रहे हैं या देना चाह रहे हैं तो इनको पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आपके साहित्य शास्त्र में इनका नाम अग्रणी पंक्ति में रखा जाता है। ठीक है, तो जो आपके अभिनव गुप्त थे देखिए ये कहाँ के थे, ये कश्मीर के निवासी थे और इनके जो पिता थे देखिए नरसिंह गुप्त थे। तो 10वीं शती का उत्तरार्ध इनका समय माना जाता है। तो देखिए इनका समय भी क्या है, 10वीं शती का उत्तरार्ध ही माना जाता है। ठीक है, और इनके जो पिता हैं कौन हैं, पिता नरसिंह गुप्त थे। ठीक है, जिनको चुखुलक नाम से भी जाना जाता था या चुखुलक नाम से वे विख्यात थे। किसके पिता?
अभिनव गुप्त के पिता। ठीक है, नेक्स्ट देखिए कि गुप्त ने व्याकरण, ध्वनि, नाट्यशास्त्र का अध्ययन क्रमशः नरसिंह गुप्त, भट्ट इंदुराज और भट्टौत को गुरु मानकर किया है। तो देखिए इन्होंने तीन तरीके का अध्ययन किया है। इन्होंने सबसे पहले व्याकरण का, तो व्याकरण का अध्ययन नरसिंह गुप्त जो इनके पिता थे उनसे इन्होंने किया है। तो देखिए प्रश्न बनने की संभावना किस तरीके से हो सकती है कि गुप्त ने व्याकरण का अध्ययन किसको अपना गुरु मानकर किया है, तो वहां पर इसका उत्तर होगा नरसिंह गुप्त। फिर दूसरे नंबर पर ध्वनि, तो ध्वनि शास्त्र का जो अध्ययन इन्होंने किया है वो किया है भट्ट इंदुराज को गुरु मानकर। ठीक है, और तीसरी जो चीज है देखिए आपका तीसरा तीसरी जो चीज है वो कौन सी है इसमें, नाट्यशास्त्र। तो नाट्यशास्त्र का अध्ययन इन्होंने किसके गुरुत्व में किया, तो वो गुरु माना इन्होंने भट्टौत को। तो भट्टौत कौन है देखिए, जो आपके दसवीं शती में ही हुए हैं और जिन्होंने काव्य कौतुभ रचना लिखी है। ठीक है, और हालांकि वो इतने ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ कि जो भट्टतौत है या भट्टतौत या भट्टौत दो ही है, एक ही नाम है ये, है ना। कई जगह आपको भट्टौत मिलेगा, कई जगह भट्टतौत मिलेगा। ठीक है, और इनकी जो प्रमुख रचना है वो काव्य कौतुभ है, तो इनको भी इन्होंने अपना गुरु माना है और उनको गुरु मानते हुए इन्होंने नाट्य शास्त्र का अध्ययन किया है। तो ये तीन चीज़ें महत्वपूर्ण हैं इन्होंने जो समझी हैं, वो कौन-कौन सी हैं, व्याकरण शास्त्र, ध्वनि शास्त्र और नाट्य शास्त्र का अध्ययन किया है तीन लोगों के अलग-अलग गुरुत्व में। ठीक है, जिनको इन्होंने गुरु माना है, नरसिंह, भट्ट इंदुराज, भट्टौत। ठीक है, नेक्स्ट देखिए कि इनकी जो टीकाएं प्रसिद्ध कौन-कौन सी हैं। तो देखिए इन्होंने हालांकि बहुत ज़्यादा इन्होंने लिखा है, लेकिन इनकी जो प्रसिद्ध टीकाएं मानी जाती हैं वो तीन ही टीकाएं मानी जाती हैं। तो सबसे पहले नाट्यशास्त्र, तो नाट्यशास्त्र की रचना किसने की थी, ये भरत मुनि ने की थी। ठीक है, जो हम पीछे वाले लेक्चर में विस्तार से पढ़ चुके थे कि दूसरी शताब्दी के आसपास भरत मुनि विद्यमान थे। तो इस पर इन्होंने जो टीका लिखी है देखिए अभिनव भारती, और ये बहुत ही महत्वपूर्ण रचना इनकी मानी जाती है। कई बार यूजीसी नेट की परीक्षा में इसको पूछा जाता है कि अभिनव भारती किसकी रचना है या किस रचना की ये टीका लिखी गई है, किस रचना पर। तो ये नाट्यशास्त्र पर अभिनव भारती नामक टीका लिखी गई है अभिनव गुप्त के द्वारा। ठीक है, उसके बाद जो दूसरी टीका है इनकी देखिए वो है ध्वन्यालोक पर। तो ध्वन्यालोक किसकी रचना थी, ये थी आनंदवर्धन की, और आनंदवर्धन का समय कौन सा था, ये था नवीं शती। ठीक है, तो नवीं शती का भी कौन सा था इसमें, नवीं शती का जो उत्तरार्ध था वो आनंदवर्धन का समय माना जाता है। ठीक है, तो आनंदवर्धन की ध्वन्यालोक पर इन्होंने देखिए कौन सी टीका लिखी, लोचन। ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण है। तीसरी जो काव्य कौतुभ में बात कर रहा था भट्टौत की रचना है देखिए ये, तो इस पर इन्होंने कौन सा लिखा, काव्य कौतुक विवरण नामक टीका लिखी है। ठीक है, तो ये इनकी महत्वपूर्ण टीकाएं हो गई। इसके अलावा इनकी जो प्रसिद्ध रचना मानी जाती है देखिए अभिनव गुप्त की, वो है तंत्रालोक, और इसी तंत्रालोक को रतन तंत्र का विश्वकोश कहा जाता है। तो ये चीज़ बहुत ही महत्वपूर्ण है कि किस रचना को रतन तंत्र का विश्वकोश कहा जाता है, तो उसका उत्तर होगा तंत्रालोक, और जिसके रचयिता कौन है, अभिनव गुप्त हैं, और जिनका समय दसवीं शती का उत्तरार्ध माना जाता है। तो ये थे अभिनव गुप्त, उनके संबंध में महत्वपूर्ण बातें जो जो थी वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। इनका समय क्या है, इनकी प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं, ये पूछे जाने की संभावना ज़्यादा रहती है। और अधिकतर जितने भी आपके संस्कृत के आचार्य हुए हैं, ज़्यादातर आपको या तो दक्षिण के मिलेंगे या तो आपको कश्मीर निवासी मिलेंगे। ठीक है, तो अभिनव गुप्त जो भी जो हैं देखिए ये कश्मीर के निवासी माने जाते हैं। ठीक है, अगर आपको दोस्तों इसका पीडीएफ चाहिए होगा या इससे रिलेटेड आप क्विज देना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। वहां पर हम इसका पीडीएफ भी आपको मुहैया करवाएंगे और साथ ही साथ जो भी हम पढ़ाते हैं उससे रिलेटेड जितने भी प्रश्न बनने की संभावना रहती है उनको हम discuss करते हैं टेलीग्राम ग्रुप में क्विज के जरिए। तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया जाएगा, आप वहाँ से हमारे सीधे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। चलिए अब हम आगे देख लेते हैं कि आपका जो संस्कृत के जो प्रमुख आचार्य हुए हैं इसके अलावा वो हैं कुंतक। तो कुंतक का जो समय माना जाता है देखिए ये दसवीं शती का उत्तरार्ध माना जाता है। और पहले भी मैंने ये चीज़ आपको कही थी कि कुंतक क्या हैं, ये भी राजशेखर की तरह ही लीक से हटकर लिखने वाले कवि हैं जिन्होंने वक्रोक्ति को काव्य का रस या काव्य की आत्मा इन्होंने कहा है। ठीक है, तो इनका समय है दसवीं शती का उत्तरार्ध। ठीक है, तो देखिए बिल्कुल सीक्वेंस से हम जा रहे हैं कि कौन पहले आ रहा है कौन बाद में आ रहा है। ये कश्मीर के निवासी थे, तो देखिए ये भी कश्मीर के ही निवासी हैं, वक्रोक्ति संप्रदाय के इनको प्रवर्तक माना जाता है। और इनकी जो प्रसिद्ध कृति है देखिए वक्रोक्ति जीवितम। ठीक है, तो इसमें चार उन्मेष या चार अध्याय आपको कह सकते हैं। तो कारिका एवं वृत्ति में रचित किए इनके जो रचना है वो किस में है, कारिका और वृत्ति में रचित है। कुंतक के बारे में हम विस्तार से एक कंप्लीट लेक्चर पढ़ेंगे क्योंकि वक्रोक्ति सिद्धांत के ऊपर या वक्रोक्ति संप्रदाय के ऊपर हम क्या करेंगे, पूरा का पूरा हमारा एक लेक्चर बनेगा। इसलिए यहाँ पर इनके बारे में सिर्फ संक्षिप्त सी जानकारी यहाँ पर रखी है हमने कि इनका समय कब है, दसवीं शती का उत्तरार्ध है और कश्मीर के निवासी थे, इन्होंने वक्रोक्ति संप्रदाय का प्रवर्तन किया है ना। और रचना इनकी क्या है, वक्रोक्ति जीवित है, जो चार उन्मेषों में विभाजित की गई है कारिका और वृत्ति में। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए धनंजय। तो धनंजय हालांकि उतने ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन फिर भी यूजीसी नेट की परीक्षा में हो सकता है इनको पूछा जाए, इसलिए हमने इनको यहाँ पर रख दिया है। दसवीं शती का उत्तरार्ध इनका समय माना जाता है, तो ये भी दसवीं शती के उत्तरार्ध में ही हुए हैं। और इसमें इनको क्या माना जाता है देखिए ये ध्वनि विरोधी आचार्य माने जाते हैं। तो ध्वनि का इन्होंने क्या किया है, विरोध किया है। और इनका जो प्रमुख ग्रंथ माना जाता है देखिए कौन सा है, दशरूपक है। इसमें चार प्रकाश और तीन सौ कारिकाएं इसमें मानी जाती हैं। ठीक है, तो ध्वनि विरोधी ये महत्वपूर्ण चीज़ है। कई बार आपने देखा होगा कि एक, एक तरफ आपको कवियों के नाम दिए होंगे, दूसरी तरफ उनके जो संप्रदाय हैं।
तो इनके एक तरफ नाम होंगे, दूसरी तरफ इनके संप्रदाय होंगे, वो मिलान के लिए आपको दे दिए जाएंगे कि इनको इनका मेल कीजिए कि कौन सा इसमें रसवादी है, कौन अलंकारवादी है और कौन ध्वनिवादी है और कौन ध्वनिवाद विरोधी आचार्य है। ठीक है, तो इस तरीके से प्रश्न पूछे जाने की संभावना हो सकती है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, इसके अलावा जो अन्य संस्कृत के आचार्य हुए हैं मम्मट, तो मम्मट भी बहुत महत्वपूर्ण हैं, ये भी ध्वनि विरोधी आचार्य माने जाते हैं और इनका समय ग्यारहवीं शती का उत्तरार्ध माना जाता है। तो देखिए, इससे पहले हमने क्या पढ़ा कि आपके जो दूसरे हैं वो थे दसवीं शताब्दी में, ठीक है, जो आपके कुंतक हुए हैं या फिर धनंजय हुए हैं, तो वो दसवीं शती के उत्तरार्ध में थे दोनों। ठीक है, लेकिन अब जो आपके मम्मट हैं कि ग्यारहवीं शती का उत्तरार्ध में इनका समय माना जाता है और ये ध्वनि विरोधी हैं और कश्मीर निवासी हैं। तो देखिए, अधिकतर जितने भी आपके आ रहे हैं संस्कृत के आचार्य वो क्या हैं, कश्मीर के निवासी हैं। इनका प्रमुख ग्रंथ है काव्य प्रकाश। तो इसमें कितने हैं, दस उल्लास हैं। उल्लास का मतलब है इनमें दस अध्याय हैं। ठीक है, और ये संस्कृत में काव्य प्रकाश के नाम से जानी जाती है। कौन सी रचना इनकी, काव्य प्रकाश। तो सेम ही है, सिर्फ आगे इन्होंने विसर्ग लगा दी है, बाकी इसमें कुछ भी डिफरेंस नहीं है संस्कृत और हिंदी में। ठीक है, काव्य की परख कैसे की जाए इस विषय पर उदाहरण सहित लिखा गया है, किसमें, आपका काव्य प्रकाश में ही। एक विस्तृत एवं अत्यंत महत्वपूर्ण प्रमाणिक ग्रंथ इसको माना जाता है, किसको, काव्य प्रकाश को। तो यहां से आपने याद रखना है कि काव्य की परख कैसे की जाए इस विषय पर किस रचना में विस्तार से वर्णन किया गया है, तो वो है काव्य प्रकाश। ठीक है, तो ये मम्मट के बारे में इतनी सी जानकारी आपने याद रखनी है फिलहाल के लिए। आगे हम विस्तार से इनके बारे में पढ़ेंगे कि इन्होंने काव्य हेतु, काव्य लक्षण, काव्य प्रयोजनों पर कौन-कौन सी चीजें कही हैं। यहाँ पर मेनली हम ये बात कर रहे हैं कि कौन-कौन से इसमें महत्वपूर्ण है और उनका क्रम क्या है, उनकी प्रमुख रचनाएं क्या है। इस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना रहती है। नेक्स्ट देखिए, इसके अलावा अन्य जो रचना है, अन्य जो कवि हुए हैं क्षेमेंद्र आचार्य जो रहे हैं, तो इनका समय भी ग्यारहवीं शती का उत्तरार्ध ही माना जाता है क्षेमेंद्र का। तो क्षेमेंद्र बहुत ही महत्वपूर्ण है। इनका जो संप्रदाय है आप सब लोग जानते हैं वो कौन सा है, औचित्य संप्रदाय का इन्होंने क्या किया, प्रवर्तन किया था। ये भी कश्मीर के ही निवासी हैं और अभिनव गुप्त को ये अपना गुरु मानते थे। ठीक है, अभिनव गुप्त जिनकी जो प्रमुख रचना कौन सी थी, तंत्रालोक थी, जिसे क्या कहा जाता है, विश्वकोश कहा जाता है। ठीक है, अभिनव गुप्त का जो ग्रंथ है किसका विश्वकोश कहा जाता है, रतन एवं तंत्र शास्त्र का उसको विश्वकोश कहा जाता है। ठीक है, तो उसकी रचना करने वाले अभिनव गुप्त को ये मानते हैं अपना गुरु। ठीक है, इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं कवि कंठाभरण है, औचित्य विचार चर्चा है, सुवृत्त तिलक और दशावतार चरित। तो ये तीन चार इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं हैं। क्षेमेंद्र के बारे में भी हम औचित्य संप्रदाय के ऊपर पूरा कंप्लीट लेक्चर तैयार करेंगे, वहां पर विस्तार से इनके बारे में जानेंगे। अगले कवि हम देख लेते हैं आचार्य कौन से हुए हैं, वो हुए हैं आपके रुयक। तो देखिए रुयक, इनका समय कौन सा है, बारहवीं शती का पूर्वार्ध माना जाता है। ये भी कश्मीर के ही निवासी हैं। तो सारे के सारे आपके जो संस्कृत के आचार्य हैं अधिकतर उनमें क्या हैं, संस्कृत के हैं या फिर सॉरी आपके कश्मीर के हैं या फिर आपके दक्षिण भारत के हैं।
इनका जो प्रमुख रचना है देखिए वो है अलंकार सर्वस्व, जिसका प्रणयन 1135 से 1150 के बीच में हुआ था, ऐसा माना जाता है। जो अलंकार सर्वस्व है उसका समय कब माना जाता है? 1135 से लेकर के आपका ग्यारह सौ पचास ईस्वी के बीच। भाषा के पाक और चिंतन की प्रौढ़ परिपक्वता से इसकी श्रेष्ठ देन है और इसीलिए रुय्यक की प्रसिद्धि सर्वस्वकार के रूप में है। तो देखिए सर्वस्वकार के रूप में किसकी प्रसिद्धि है, इस तरीके से प्रश्न बन सकता है। तो इनकी रचना अगर आपको याद होगी अलंकार सर्वस्व, तो आप वहीं से ही इसको याद रख सकते हैं कि सर्वस्वकार कौन है, ये रुय्यक हैं। और इसके दो भाग हैं देखिए, सूत्र तथा वृत्ति। सतासी सूत्रों में छह शब्द अलंकार तथा पचहत्तर अर्थ अलंकारों का संक्षेप में नपी तुली भाषा में इसमें क्या हुआ है, निरूपण हुआ है। तो ये चीज़ें थी जो रुय्यक के संबंध में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण थी, इसलिए मैंने आपको बीच में ये भी रख दिया है। चलिए अब हम आगे देख लेते हैं कि इसके अलावा जो महत्वपूर्ण संस्कृत के आचार्य हुए हैं वो कौन-कौन से हैं। विश्वनाथ कविराज के नाम से सुना होगा आपने इनको बोलते हुए कि विश्वनाथ को क्या माना जाता है, कविराज माना जाता है। और ये जो आपके विश्वनाथ हुए हैं देखिए इनका समय कब है, ये है चौदहवीं शती का पूर्वार्ध। तो देखिए इनका समय क्या माना जाता है, चौदहवीं शती का पूर्वार्ध। और ये आपका जो कलिंग या जिसको कह सकते हैं कि आप अड़ू उड़ीसा, उत्कल, वहाँ के आसपास ये, वहाँ के ये माने जाते हैं कौन, विश्वनाथ। ठीक है, तो इनकी जो प्रसिद्ध कृति है वो कौन सी है, साहित्य दर्पण है, जिसमें दस परिच्छेद हैं या दस अध्याय इसमें माने जाते हैं। तो साहित्य दर्पण रचना बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है। जब हम रीतिकाल के बारे में पढ़ रहे थे तो हमने देखा था कि इनके जो साहित्य दर्पण को हमारे रीतिकालीन कवियों ने क्या किया है, उसका अनुसरण किया हुआ है। वहाँ पर इस रचना का और विश्वनाथ का जिक्र हुआ था कि इसको अधिकतर जो रीतिकालीन कवि है उन्होंने आधार बनाया हुआ है अपने लक्षण ग्रंथों को लिखने के लिए। ठीक है, तो इसके चतुर्थ परिच्छेद में देखिए अलाउद्दीन खिलजी का उल्लेख मिलता है। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ है कि हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि किस रचना में अलाउद्दीन खिलजी का उल्लेख मिलता है, किसके या किस परिच्छेद में मिलता है, तो वह चतुर्थ परिच्छेद साहित्य दर्पण का। ठीक है, रस को साहित्य की आत्मा मानने वाले ये पहले संस्कृत के आचार्य थे। तो देखिए कल हमने पढ़ा था रीति के रूप में, रीति को काव्य की आत्मा किसने स्वीकार किया था, वामन ने। ठीक है, यहाँ पर रस को साहित्य की आत्मा मानने वाले पहले संस्कृत के आचार्य कौन हुए हैं, ये हैं आपके विश्वनाथ। ठीक है, साहित्य में, साहित्य दर्पण में उनका सूत्र जो वाक्य है, वाक्य रसात्मक वाक्यम काव्यम। ठीक है, तो ये कौन कहते हैं, ये कहते हैं आपके विश्वनाथ जी ही। ठीक है, आगे हम पढ़ेंगे देखिए कि आज भी जो इनका साहित्य का मूल माना जाता है, किसको माना जाता है, वो यही जो सूत्र वाक्य है इनका, वाक्य रसात्मक काव्यम, ठीक है। तो ये इसको क्या माना जाता है, आज भी मूल माना जाता है। तो ये थी महत्वपूर्ण चीजें विश्वनाथ के बारे में। इसके अलावा जो आखिरी हमारे प्रमुख आचार्य हुए हैं संस्कृत आचार्य, उनके बारे में हम देख लेते हैं। उसके अलावा अगले लेक्चर में हम देखेंगे कि जो जो भी काव्य लक्षण हुए हैं, काव्य हेतु और काव्य प्रयोजन है, उनके बारे में जो भी हमने अभी तक प्रमुख जो संस्कृत के आचार्य थे वो पढ़े थे, वो क्या कहते हैं, उनकी क्या राय है। तो इसके अलावा जो पंडित राज जगन्नाथ है, देखिए आखिरी हमने इनको यहाँ पर रखा है। हालांकि और भी महत्वपूर्ण जो नाम है वो हो सकते हैं जिन्होंने आपके संस्कृत आचार्यों की जो परंपरा है उसको समृद्ध किया है, लेकिन अत्यंत जो महत्वपूर्ण थे वो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं। तो ये इसमें इसके अलावा आप देखेंगे कि जैसे हेमचंद्र हो गया, ठीक है, जयदेव हो गए, विद्याधर हो गया, ये कुछ नाम हैं, जैसे भानुदत्त हो गया जिनकी रसमंजरी है, है ना, वो नाम भी हैं जो हो, हो सकता है कई बार उनको पूछा जाता है। जैसे रूप गोस्वामी हो गया जिनकी जो प्रमुख रचना उज्ज्वल नीलमणि है, ठीक है, ये भी संस्कृत आचार्यों के श्रेणी में आते हैं, लेकिन इनका जिक्र हम यहाँ पर इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि जो काव्य हेतु, काव्य लक्षण या प्रयोजन है उसके संबंध में इन्होंने कम चीज़ें कही हैं, तो इसलिए जो जो महत्वपूर्ण थे वो मैंने यहाँ पर रख दिए हैं। तो यहाँ पर देखिए पंडित राज जगन्नाथ सत्रहवीं शती का पूर्वार्ध इनका समय माना जाता है, ठीक है, और इनकी जो प्रमुख रचना है देखिए रस गंगाधर मानी जाती है और ये आखिरी ही माने जाते हैं पंडित राज जगन्नाथ, ठीक है। तो पंडित राज जगन्नाथ इनको औरंगजेब के दरबारी थे ये, और इन्हीं के संरक्षण में इन्होंने इनका हौसला अफजाई में पंडित राज ने पीयूष लहरी, गंगा लहरी, अमृत लहरी, लक्ष्मी लहरी और काव्यशास्त्र मीमांसा ग्रंथ जो इनका महत्वपूर्ण ग्रंथ माना जाता है रस गंगाधर, वो इन्होंने लिखा था। तो देखिए यहाँ से एक चीज़ ये है कि औरंगजेब के दरबारी थे, कौन थे, वो थे पंडित राज जगन्नाथ। और ये कहा जाता है कि ये इतने क्लोज थे एक तरीके से औरंगजेब के कि इन्होंने इनकी बहन से ही विवाह कर लिया था, और जिनका नाम इन्होंने शायद तरवंगी इस तरीके का कुछ रखा था, जिस पर इन्होंने संस्कृत की कुछ कविताएं भी लिखी हैं, ऐसा माना जाता है, जो पंडित राज आपके जगन्नाथ थे, ठीक है। तो ये माना जाता है कि ये आपके आंध्र प्रदेश के निवासी थे, है ना, पंडित राज जगन्नाथ। और इनका समय तो मैंने आपको बता दिया कि सत्रहवीं शती का पूर्वार्ध माना जाता है, और प्रौढ़ कृति इनकी एक ही है, यह है रस गंगाधर। तो जो भी महत्वपूर्ण संस्कृत के आचार्य हुए हैं जिनकी जो प्रमुख चीज़ें थी वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। I hope आप सब लोगों को अच्छे से समझ आ गया होगा कि कौन-कौन से प्रमुख आचार्य हैं और जिनके बारे में हमें ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत है। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।